दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Krishna fantasy में। एंड आज हम बात करेंगे fan code E C S T ten match के बारे में, जो कि यहाँ से खेला जाएगा पंजाब सीसी वर्सेस कैपिटल्स के बीच। दोस्तों ये मैच आपके इन्वेस्टमेंट के लिए काफ़ी अच्छा होने वाला है, क्योंकि इस मैच में कुछ ऐसे ट्रंप प्लेयर है जिनका सिलेक्शन जो है वो ना के बराबर है और वही प्लेयर आपको इस मैच में आसानी से विन भी करवा देंगे। कौन से वो प्लेयर होने वाले हैं, साथ ही साथ में कौन सा बैट्समैन का बैटिंग करेगा, कौन सा बॉलर का बॉलिंग करेगा, सारा मैं आपको इस वीडियो में डिटेल के साथ बताऊँगा, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। दोस्तों अगर बात करें हमारे टेलीग्राम चैनल के बारे में, तो हमारे टेलीग्राम चैनल का नाम है Krishna Fantasy, आप देख सकते हो। दोस्तों इस मैच की जो फाइनल टीम है वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, तो आप सभी भाई टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। लिंक पे क्लिक करके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे ही मिलेगी। अगर मैं आपको रिसेंट मैचेस का रिजल्ट भी बताऊँ तो आप देख सकते हो लगातार हमने हर मैचेस में यहाँ पे क्लीन स्वीप ही कराए, इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ टेलीग्राम से जुड़ना आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे मुझे बीस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री मिली हुई है small league head to head में, दस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री मिली हुई है small league head to head में। भाई ये फ्री एंट्री आपको भी मिल सकती है, कैसे मिलेगी और कहाँ मिलेगी, तो सिंपली आपको कुछ नहीं करना। आप में से काफ़ी भाइयों को पता होगा कि अगर आप MyFab11 ऐप को फर्स्ट टाइम डाउनलोड करके रजिस्टर करते हो तो MyFab11 आपको बीस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री देता है small league head to head में। तो बस आपको MyFab11 app को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लेना है। डाउनलोड करने का लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो जल्दी से जाइए लिंक पे क्लिक करिए और MyFab11 app को डाउनलोड कर लीजिए। दोस्तों अगर आप लॉस में चल रहे हो तो फ्री में बीस हज़ार रुपये विन करके अपना पूरा लॉस कवर कर सकते हो। अगर आप ऑलरेडी प्रॉफिट में हो तो फ्री में यहाँ से बीस हज़ार विन करके और भी ज़्यादा प्रॉफिट कमा सकते हो। लेकिन सबसे पहले आपको क्या करना है, MyFab11 app को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लेना है। लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। जल्दी से जाइए लिंक पर क्लिक करिए और MyFab11 app को डाउनलोड कर लीजिए। दोस्तों अगर बात करें इस मैच के लिए हमारी फैंटेसी की टीम की, तो उससे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, जो भी भाई नए हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए तो यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों आपको पता है हमेशा हर वीडियो में मैं आपको हर प्लेयर के बारे में पूरी डिटेल के साथ एक एक चीज़ बताता हूँ, तो एक छोटा सा सपोर्ट आप कर सकते हो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके। उम्मीद करता हूँ जितने भी भाई देख रहे होंगे इस वीडियो को आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। चलिए दोस्तों अगर बात करें हमारी फैंटेसी टीम की, तो विकेट कीपर में आपके पास दो ऑप्शन है। सबसे पहले अगर मैं बात करूँ सूफियान का आपके पास ऑप्शन है। अगर मैं इनके बारे में मैं बात करूँ दोस्तों यार बैटिंग ऑर्डर इनका जो है ना वो तकरीबन तकरीबन काफ़ी नीचे ही नज़र आता है, तो इस चीज़ को आपको ध्यान में रखते हुए चलना है। और अगर यहाँ से मैं बात करूँ दोनों के बारे में ही, यहाँ से सूफियान हो गए और एस पटेल हो गए, दोनों ही काफ़ी नीचे बैटिंग करते हैं। सूफियान के बारे में बात करूँ तीन मैचेस के बारे में तो मात्र सात रन करे, और जबकि मैं एस पटेल के बारे में अगर मैं बात करूँ दोस्तों तो एस पटेल ने टी टेन में बारह मैचेस खेले। बारह मैचेस के बारे में अगर मैं बात करूँ इनके तो पंद्रह रन है, दोनों का बैटिंग ऑर्डर लगभग नीचे ही है। तो फिलहाल यहाँ से मैं अभी सूफियान को अपनी टीम में लेके चल रहा हूँ, बाकी दोनों का ही बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे रहता है, तो इस चीज़ को आप ध्यान में रख लीजिएगा। आगे बात करें अगर दोस्तों बैटिंग में, तो यहाँ से डी पटेल का आपके पास ऑप्शन होने वाला है।
अगर मैं बात करूँ इनके बारे में तो देखिए धवल पटेल के बारे में बात करूँ टी टेन में अभी तक इन्होंने 18 मैच खेले। 18 मैचेस के बारे में बात करूँ तो 105 रन इन्होंने करे, 11 की इनकी 105 रन करे इन्होंने। और अगर मैं यहाँ से बात करूँ 11 की इनकी एवरेज रही है। मे बी टॉप ऑर्डर में आपको खेलते हुए नजर आ जाए तो फिलहाल मैं इनको अपनी टीम में लेके चल रहा हूँ दोस्तों। वहीं अगर यहाँ से किसी और के बारे में बात करें, एदार के बारे में भी आपको मैं क्लियर कर देता हूँ दोस्तों। एदार के बारे में अगर मैं बात करूँ टी टेन में अभी तक इन्होंने पाँच मैचेस खेले दोस्तों। अगर पाँच मैचेस के बारे में बात करूँ तो मात्र और मात्र ग्यारह रन इन्होंने करे और एक विकेट इन्होंने निकाला है चार ओवर बॉलिंग करके, तो आप देख सकते हैं। वहीं अगर यहाँ से किसी और के बारे में बात करूँ तो दोस्तों इतने कोई खास ऑप्शन यहाँ पे नहीं है, तो इस चीज़ को ध्यान में। यहाँ पे अब्बास का ऑप्शन है दोस्तों, ये आपके लिए एक अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं। मिडिल ऑर्डर में बैटिंग करेंगे। ग्यारह मैचेस के बारे में अगर मैं बात करूँ तो अस्सी रन इन्होंने करे, साथ ही साथ में आठ विकेट भी निकाले। लास्ट मैच के बारे में अगर मैं बात करूँ तो लास्ट मैच में इन्होंने बॉलिंग नहीं करवाई थी, बट मे बी इस मैच में शायद करवाते हुए आपको नजर आ जाए। फिलहाल मैं इनको अपनी टीम में रख रहा हूँ और यहाँ से डी पटेल हो जाएंगे। दो मेरे यहाँ से जो है अगर मैं बात करूँ तो बैट्समैन रहने वाले हैं। वहीं अगर दोस्तों यहाँ से ऑलराउंडर में बात करें तो हुडा का आपके पास सबसे पहले ऑप्शन है। अगर हुडा के बारे में बात करूँ टी टेन में दोस्तों इन्होंने चार मैचेस खेले और उसमें सिर्फ इन्होंने नौ रन करे, बॉलिंग नहीं करवाई। सिलेक्शन तो बहुत ही ज़्यादा है दोस्तों, बट उस अकॉर्डिंग इन्होंने परफॉर्मेंस नहीं करा, इस चीज़ को ध्यान में रखना दोस्तों। वहीं अगर सर्वर के बारे में बात करें तो लास्ट मैच इन्होंने खेला नहीं था, अगर ये मैच खेलेंगे तो मैं आपको अपडेट कर दूंगा। वैसे बेहतरीन प्लेयर है, चालीस मैचेस के बारे में अगर मैं बात करूँ पाँच सौ उनचास रन कर रखे, साथ ही साथ में इक्कीस विकेट भी निकाले, तो खेलते हैं तो इंपॉर्टेंट है। वहीं अगर यहाँ से मैं बात करूँ प्रवीण सिंह आपको ओपन करते हुए नजर आने वाले, इनको आप अपनी टीम में रख सकते हैं और as a captain vice captain की पहली चॉइस भी आपके लिए होने वाले, क्योंकि ओपन करेंगे प्लस दो ओवर आपको बॉलिंग भी करके देंगे। बाईस मैचेस के बारे में अगर मैं बात करूँ तीन सौ उन्नीस रन करे, साथ ही साथ में सोलह विकेट भी दोस्तों इन्होंने निकाले, तो आप देख सकते हैं आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। डी पटेल के बारे में अगर मैं बात करूँ दोस्तों तो यहाँ से आपको टॉप ऑर्डर में खेलते हुए नजर आ सकते हैं। उन्नीस मैचेस के बारे में मैं बात करूँ टी टेन के दो सौ पच्चीस रन करे प्लस चौदह विकेट भी निकाले, कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए आपके लिए एक और मस्त चॉइस होने वाली है। वहीं इमरान के बारे में बात करूँ ओपन करते हुए आपको नजर आ जाएंगे दोस्तों। और अगर लास्ट मैच के बारे में मैं बात करूँ इमरान के बारे में दोस्तों तो फिफ्टी फोर रन करे थे मात्र बीस गेंदों में। और अगर ओवरऑल अगर मैं यहाँ से बात करूँ इमरान के बारे में थर्टी नाइन मैचेस के बारे में, थर्टी नाइन मैचेस में छः सौ नब्बे रन कर चुके, प्लस पाँच विकेट निकाले। बॉलिंग जो है बहुत कम करते हैं, इस चीज़ को ध्यान में रखना। वहीं किसी और के बारे में बात करें यू अली आपके लिए एक अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं, बॉलिंग करवाते हुए आपको नजर आएंगे। चार मैचेस में दो विकेट इन्होंने निकाला है। फिलहाल अगर मैं बात करूँ तो यहाँ से उड़ा को अपनी टीम में रख रहा हूँ, यहाँ से डी पटेल हो जाएंगे और पी सिंह को अपनी टीम में रख रहा हूँ, यहाँ से दीक्षित हो जाएंगे, इमरान और यहाँ से अगर बात करें अली को मैं अपनी टीम में लेके जा रहा हूँ। टोटल छः मेरे यहाँ से ऑलराउंडर रहने वाले हैं। बॉलिंग में अगर मैं बात करूँ एम पटेल का आपके पास एक मस्त ऑप्शन होने वाला है। और अगर एम पटेल के बारे में अगर मैं बात करूँ दोस्तों तो यहाँ से छब्बीस मैचेस के बारे में सत्तानवे रन करे, साथ ही साथ में उन्नीस विकेट निकाले, इस चीज़ को ध्यान में रखना।
वहीं अगर यहाँ से मैं बात करूँ टी मोहम्मद के बारे में, एक और आपके लिए अच्छे ऑप्शन होने वाले ताज मोहम्मद। आठ मैचेस खेले टी टेन में, पाँच विकेट निकाले, पंद्रह ओवर बॉलिंग करके। एस अली के बारे में बात करूँ, लास्ट मैच के बारे में भी आपको मैं बताया हूँ। लास्ट मैच में जो है इन्होंने एक विकेट निकाला था दो ओवर में, पाँच रन देखिए विकेट टेकर बॉलर है, इनको आप अपनी टीम में लेके चल सकते हो। नसीम के बारे में बात करें, लास्ट मिनट में बॉलिंग नहीं करवाई थी, बाकी कोई यू मोहम्मद आपके लिए एक अच्छे ऑप्शन हो जाते हैं जिनको आप अपनी टीम में जगह दे सकते हैं। लास्ट मिनट में दो ओवर में एक विकेट निकाला था, ओवरऑल ग्यारह मैचेस में ग्यारह विकेट इन्होंने निकाल रखे। आप क्या कर सकते हैं, यहाँ से आप डी पटेल को ड्रॉप करके एम पटेल को ले सकते हैं दोस्तों, यहाँ से अली हो जाएंगे और यू मोहम्मद के साथ आप चल सकते हैं। फिलहाल एक ये कॉम्बिनेशन लेके चल सकते हैं। कैप्टन वाइस कैप्टन के बारे में अगर मैं बात करूँ दोस्तों, डी पटेल है आपके पास, और यहाँ से अगर मैं बात करूँ किसी और के बारे में, पी सिंह को आप कर सकते हैं और एम पटेल को कर सकते हैं, ये आपके लिए मस्त ऑप्शन होने वाला है। वहीं अगर यहाँ से बैटिंग में करना चाहते हैं तो इमरान को कर सकते हैं, बट ये बैटिंग ही करते हैं, ऑलराउंड बॉलिंग का थोड़ा सा कम चांस है, बट अटैकिंग बैट्समैन है। फिलहाल मैं पी सिंह को कैप्टन और डी पटेल को वाइस कैप्टन कर रहा हूँ। टीम के प्रीव्यू के बारे में बात करें, फिलहाल ये हमारी टीम का प्रीव्यू आप देख सकते हैं। आप इस टीम के साथ अपना कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर सकते हैं। फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी। टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। जल्दी से जाइए और लिंक पे क्लिक करिए और यहाँ से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। दोस्तों अगर आपको बीस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री चाहिए स्मॉल लीग हेड टू हेड में, दस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री चाहिए स्मॉल लीग हेड टू हेड में, तो आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। आप में से काफ़ी भाइयों को पता होगा कि अगर आप MyFab11 ऐप को फर्स्ट टाइम डाउनलोड करके रजिस्टर करते हो तो MyFab11 आपको बीस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री देता है स्मॉल लीग हेड टू हेड में। तो बस आपको MyFab11 ऐप को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लेना है। डाउनलोड करने का लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। जल्दी से जाइए लिंक पे क्लिक करिए और MyFab11 ऐप को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लीजिए। अगर आप लॉस में चल रहे हो तो फ्री में बीस हज़ार विन करके अपना पूरा लॉस कवर कर सकते हो। अगर आप ऑलरेडी प्रॉफिट में हो तो बीस हज़ार विन करके और भी ज़्यादा प्रॉफिट कमा सकते हो। लेकिन सबसे पहले आपको MyFab11 ऐप को डाउनलोड करके रजिस्टर करना है। लिंक इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। जल्दी से जाइए लिंक पे क्लिक करिए और MyFab11 ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। चलिए दोस्तों मिलते हैं मैच टाइम टेलीग्राम चैनल पर। टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा और मैच टाइम एक्टिव रहिएगा।